Good morning students, आज हम मा मुझे आने दे पार्ट पढ़ेंगे, इसमें प्रश्नोत्तर और व्याकरा नाम्श शब्द हम पढ़ेंगे इस पार्ट का उद्देश छात्रों को मुक्तक कविताओं से परिचे करवाना है इस कविता के माध्यम से भुरून हत्याओं का विरोध करने का प्रयास किया जा रहा है लिंग भेत का डट कर विरोध करना है भुरून हत्याओं पर रोक लगा कर बालिका शिक्षा की प्रेरना देना इसका उद्देश है इस पार्ट के कवी परिचे कवीत्री मुरुदुल जोशी का जन्म सुत्रा खंड के काठ गोदाम में इवा है इनकी रचनाओं का मुख्य विशई नारी चेतना वा समसमाज का निर्मान है इनकी चर्चित रचनाएं समकालीन हिंदी काव्य में आम आदमी गुम होगे अर्थ की तलाश में शब्दों के क्षित जिसे इन दोनों आदी है इस पार्ट का व्याकार नाम्ष पहले हम पढ़िंगे लिंग बदलिये मा बाप लड़का लड़की दादा दादी आदमी आउरत कवी कवी इत्री याने स्त्रीलिंग और पुलिंग माता पिता बच्चा बच्ची स्त्री पुरुष लेखक लेखी का नायक नायक भाई बहन बेटा बेटी नर नारी नट नटी परियायवाची शब्द मा, मा का परियायवाची शब्द है माता जननी बच्ची बेटी, पुत्री, बिटिया, दंभ, गर्व, घमंड, डर, भै, कदम, पग, घर, मकान, किस्सा, कहानी, पिता, बाप, नाना, अब्बा, अंधेरा, निशी, तम आंख, अक्ष, नयन, समुंदर, सागर, समुद्र, आसमान, नब, आकाश, अंबर, दुनिया, विश्व, समसार, जग, सपना, स्वपन, वचन बदलिये, मतलब एकवचन और बहवचन, कहानी, कहानिया, बेटा, बेटे, बच्चा, बच्चे, लड़की, लड़किया, लड़क आंगन, आंगन, यहां पर एकवचन, बहवचन, दोनों भी एकी शब्द होगा, आचल, आचल, भाई, भाई सदी सधियां, सिल्वट सिल्वटे, बूंद बूंदे, आंख आंखे, बेटि बेटियां, घर घर दीवार, दीवारे, खिडकी, खिडकिया, स्त्री, स्त्रिया, टुकडा, टुकडे, पुरुष, पुरुष, सपना, सपने, विशम्त, विशम्ताए, लहर, लहरे, घटना, घटनाए, मोती, मोती यहाँ पर भी एकवचन, बववचन, वई शब्द रहेगा, किलक, किलके, अब हम पडेंगे विलोमशब्द, विलोमशब्द याने वेतरेक पदालू समाप्त, शुरु, हद, बेहद, दंभ, विनै, अब हम पडेंगे समास पहचानिय, समासालू स्त्री पुरुष, स्त्री पुरुष का समास होगा, द्वन्द समास, स्त्री और पुरुष, भाई बहन, भाई और बहन, द्वन्द समास मा, बाप, मा और बाप गंद समास भुरुनों का हत्या याने यह तत्पुर्श समास होगा क्योंकि यहाँ परकारक विबक्ती उत्पनु ही है चमकीले टुकडे, चमकीले है जो टुकडे कर्मधारे समास दर्वाजों, खिडकियों, दर्वाजों, दर्वाजे और खिडकियां द्वंद समास, ओस बूंद, ओस का बूंद, तत्पुर्श समास सामाजिक विशमता है सामाजिक है जो विशमता, तत्पुर्श समास समाज की विशमता, यह तत्पुर्श समास बनता है अब हम यहां पर पहले पद्ध्य हम्श का मीनिंग्स पड़ेंगे शर्धार्ट पड़ेंगे मा नगा माता या तल्ली डर डर नगा भै भयमू फैलना विस्त्रुत होना व्यापिंचुटा आंगन घर के भीतर का सहन वरंडा हरियाली हरियाई पच्च दनमू आचल साडी का सामने रहने वाला छोर एक्स्ट्रीम पाटाप सैरी खुजबू सुगंद सुवासना घर मकान इल्लू निक किलक किलकारी केरिंता पिललु बेट्टे केरिंतलू ठुमक ठसक भरी हुई चाल तप्पट अडुगूल नडकाचिन पिललू तप्पट अडुगूल नडुस्तारे दानिनांटा कदम पग अडुगू स्टेप्प सन्नाटा खामोश निशब्दमू सेलेंडगा क्वाइटगा उंडड़ं बिखरना तितर बितर होना वेधजलुटा पसारना फायलना व्यापिंचुटा दंभ गर्व गर्वं उद्धन्डता अखडापन पोगर्वोतु तनम सदी सताब्दी सताब्दम सेंचरी इस पध्याम्ष का भावात यह है कि गर्भस्त बिटिया अपनी मा को संबोधित करती हुई इस प्रकार कह रही है गर्वं लो उन्ना आ पापा इला अंटोंदी तना तल्लीतो मा मुझे आने दो अम्मा नन्नो रानिवू मेरे आने से डर मत ने नोस्तुन्ना ननी नुवू भय पड़कू मैं तेरे आंगन से आंगन में हरियाली बनकर फैलूंगी हरियाली आंटे पच्च दनम ने नोस्ते मी इन्टलो मत्तम पच्च दनम आंटे इन्तो शुबकरमू अन्ना टू चप्तुन्दी मैं खुश्बू बनकर तुम्हारे आचल में लिप्टूंगी ने नुश्वासना का नी चीरेयो का चीरेयो का कोना अंटे मैं तुम्हारे साडी का सामने वाले जो रहने वाले चोर होता है वहाँ परसुगंद बनकर फैलूंगी कुश्बू बनकर तुमारे आचल में लिप्टूंगी मा मेरी किलकारियों और ठुमकते कदमोंसे घर का सारा सन्नाटा विखर जायेगा अंटे चिनन पिललल लेकपुते इंटलो इंतो क्वाईट गा उन्टूंदी इंतलो इंतो अल्लरी तरवात वारियोक्का माटलू पाटलू इला इन्नो इलन्ता संदड़िगा कनिपुस्सुंदी भाई की उद्धन्डता के कारन शताप्दियोंसे पिताजीका जोद्धंबु या गर्वु है उसे भी विखर दूंगी अन्ना योक्का उद्धन्डता उद्धन्डता आनगा पोगरु बोतु तनानी नानगारी योक्का गर्वानी नेनु अनची वेस्तानू अनि आ गर्वस्त अंटे पुटकमुंदे अगर्वमलोंन शिशुवु तन तल्लितो इला अंटोंदी दूसरे पध्याम्षके शब्धार्त पोँचना साफ करदेना तुडचुटा अंधेरा तम अंधकारमू लेका डार्कनेस माथा ललाटमू अनगा नुदुरू सिल्वट सिकुडना मुडता सिमटना संकुचित होना या मुडचु कोनूटा जर जड़ी निरंतरम कुरियोटा ओस ओस की बूंदे शब्नम यातो मंचु आंख नयन कल्लू कोर छोर कोना धुलना साफ किया जाना शुब्रपडूट परचपडूटा रुखिल अहसास कटिनत्वम्तो कुडिना अनुभूतुलू कठिनाईयों से भरे अनुभूतियां टफ फिलिंग्स अकडिला, मिजाज, घमंडी, स्वभाव, लेदा, गर्वापोतु, स्वभावमू चिपकाना, सत्ना या अतिकिंचुटा समुंदर, सागर, समुद्रमू, आसमान, आकाश, आकाशं अक्स, प्रतिबिंब, प्रतिबिंब, इमेज, रिफ्लेक्शन इसका भावार्तिया है गर्वस्त बिटियां अंदेखी बिटियां अपनी मा को संभोधित करती हुई इस प्राकार कहती है मा मुझे आने दे, देने से मैं तुम्हारे माते की सिल्वटों में सिम्टा जो अंदेरा है उसे पूँच दूंगी अंटे, मियो का नुर्दिटी पई युन्ना टेंशनस ने नेनू अन्नीटी नी तूर्चिवे ये गलनू अनी घरबस्त शिशुवू अंतना तल्लितो अंटूंदी तेरी आंखों की कोरों से उसकी बुंदों सा जो ज़र जाता है उसे पूँचुंगी नी कलनी लनो नेनू तूर्चे गलनू मा मुझे आने दीजिये घर की सारी की सारी दीवारों बन धरवाजो और खिड़कियों में जो अकडिला मिजा छिपका है रूकिला ऐसा जो है वह भी धुल जायेगा इंटलो एदेते निशब्दंगा अंदकारम उन्न दो दानिनने नू मत्ता नी धुट्ची वेस्तानू अनी गर्बस्त शिजू तना तलिर्टो अंटूंदी मा मैने तेरे आंखो में तेरते समुद्रों में आसमान के अक्स को देख लिये हैं मा मुझे आने दे तु मत डर मुझे आने दे नेनू नी योक कलल लो समुद्रमो लांटी नीललो नेनूनी टेंशनस नी चूसानू तीसरे पध्यम्षके शब्धार्थ दूर असमीपस्त दूरम या पार पार दूसरी ओर का किनार अवतली उड्डु जिल्मिलाना टिम्टीमाना मिलमिल मेरे योटा दुनिया विश्व प्रपंचम्चम्कीला प्रकाश्वान कांतिवनम कांतिवनतमैना सपना स्वपन कला लहर तरंग अला थपेड धक्का अलल देब्ब ढून्डुना खोजना विदकुटा मोती एक बहमुल्य रत्न मुत्यमु सीप मोती कीमा मुत्यपु चिप्पा किस्सा कहानी रोष्णी उजाला वेलुदुरू चमक जलक मेरुपु चटक रंग से भरा रंगुतो कुडिना उकर लेक पोतेव का डीप कलर तीसरे पध्याम्ष का भावातिय है गर्वस्त बेटी अंदेखी बिटी अपनी मा को संबोधित करती हुए कहती है कि मा मैं तेरे लिए उस जिल्मिलाती दुनिया में दूर पार जा सकती हुँ तेरे सपनों के चमकीले टुकडे वहां से ला सकती हुँ दूर देश अंटे नेनु नी कोसम्मू मंची मंची चमकीले टुकडे वहां से ला सकती हुँँ नी कष्टालन अन्निट नेन दूरम चेसी नी जिवितमलो अन्नी सुखालन शुबपरदानी नेनु पंचगलनु अनी गर्वस्त शीशु तना तलितो अंटों दी समुद्र के थपेडों को अलक्ष करके समुद्र में जाकर मूती सीपी और नाविकों के कहानियों का खोज कर सकती हुँँ मैं रंगों से चटकीला और रोश्नी से चमकीला जैसे सारे काम कर सकती हुँँ इसलिए मा मुझे आने तो दे डर्मत मा मुझे आने दे अभ़म पड़ेंगे प्रश्णोत्तर बेटी मा की सबसे अच्ची सहेली है कैसे सहेली आनागा फ्रेंड बेटी मा की सबसे अच्ची सहेली है बेटी घर के आँगर में हरियाली बनना चाहती है कूतुरू तना इंटलो पच्चदनम लागा कनिपींचालानी एपड़ु आलो चिस्तिंदी माके आचल में लिपटकर खुच्बू बनना चाहती है माके आँचल आँचल आँटे सारी का कोने वहाँ पर एक खुच्बू बनना चाहती है मंची सुगंदा भरितमाईना वासनला तना चुट्टू तिरगालानी अनुकुटूंटूंदी माके सा माते की सिल्वाटों में सिम्टा अंधेरे को पोंचना चाहती है तना तल्ली पड़े कश्टालन दूरम चेयालानी आलो चिस्तिंदी माकी आंखों की कोरों से निकलने वाले आसों को पोंच देना चाहती है यपड़े ते दुकम तो तना तल्ली एडू सुंदा आ कनीट नी दुड़वालानी आलो चिस्तिंदी माकी सपनों को वह सच करना चाहती है तल्लीयों का स्वपनालनू निजम चेयालानी खूतुर एपड़ू आलो चिस्तिंदी बेटी घर की कुशी है कैसे बेटी घर की कुशी है बेटी के आने से रूखिला ऐसास दुल जाएगा एपड़ेते कूतुर पुट्तुंदो इंटलो अन्नी शुभाले जर्गुताई बेटी की किलकारियों और उटुमक्ते कदमों के शब्द से घर का सन्नाटा तुरंत बिकर जाएगा चिन्नपिलल एपड़ेते अरुस्तारो पाटलु पाड़तारो माटलाडतारो वार नडुकल नडुकल वल्ला इंटलो उन्ना क्वाइटने सन्नेदी दुरमाई पोतुंदी बेटी के उद्धनता और पिता के गरु के कारण घर में जो सन्नाटा बना हुआ है वह मिट जाएगा एदे तो इन्टलो उन्टुंदो सन्नाटा आंटे सेलेंस यववरु माटलाड़कुंदा उन्टारो अदयने दी दुरमाई पोतुंदी मा मुझे आने दे कविता आपको कैसी लगी और क्यों मा मुझे आने दे कविता मुझे बहुत अच्छी लगी क्योंकि इस कविता में एक अंदेखी बिटिया गर्बस्त बेटी गर्बस्त शिशु योक्का तन योक्का आलोचनलन इंदलो इपाठम द्वारत तिले जेडम अपनी मा से इस दुनिया में उसे आने देने के लिए विंती करती है तन तलितो गर्बस्त शिशु वेड कोंटुंदी बैटी की रावालनी उसे भरोसा देती है कि उसे आने देती तो वह मा के प्रतिक्या क्या करेगी यह बड़ी रुदेस पर्षी एवं मार्मिक कविता है गर्बस्त शिशु गर्बमलोन शिशु तन तलितो नेनु बैटीको वस्ते नी कष्टालनु दूरम चेये गलोतानु आनी तन तलितो वेड कोडम इपाठम योक्का व्रुदेस पर्षी एवं मार्मिक अंटे मना मनसुलनु अंटिन अट्टु चेपडम जरीइंदी बुरुन हत्या एक सामाजी कपराध है क्या बुरुन हत्या का दहेश प्रता से संबंध है विशय पर चर्चा कीजे बुरुन हत्या अंटे घरबस्त शिशु लवनु चंपडमु दिन की दहेश प्रता अंटे वरकटन मुदूराचारमु दिन योका प्रभावा मुंदा द पानाव समाज में स्त्री और पुरुष दोनों का समान महत्व है। अरं से ही और इवास बना हुआ है। प्रुष दोनों ने पुरुष दोनों का समातिया अधिक दिखाई। बदलते विचारांटे वरकटनमों लेका आडपिलल उन्टे कष्टालों इक्वा उस्तायों अन्ना तुई आलोचनल वल्ला गर्बम लोने सिच्वनी चंपडम जर्गुत्थुंदी यह तो धर्दनाक अमानुशिक और निंदनीयद कार्य है विचाला पिद्ध घोरमों हम आनवोंको इसका डटकर विरोत करना है इसका समूल नाश करने का भार उठाना है इलांटी चर्यलनु मनमों वेतरेकिन चाली ऐसी जगन्यक भुरोन हत्या संपन्न होने में दहेच प्रताका भी प्रमुग स्तान है आडपिलला पुडते वरकटना लिवाल सोस्तुंदी अन् चना वल्ला दुराचार आला वल्ला इगरबस्त सिचुलन चंपडमु जर्गुतुंदी मुंदुगा वाटिन मनमों आपि वेयाली यह भी एक कू प्रता है बेटी के विवाह के समय वरको दीजानी वाली धन वस्तो सामागरी को दहेच कहलाती है पिल्ली जर्गेट अपड वधू की अंटे वरुड की एवेत मनमू लांचनालू कटनालू डब्बुलू भरना आभरनालू इस्तामू दानिनी वरकटनमू अनी चपडम जर्गुतुंदी उनके भावी जीवन को सुखमय बनाने शुरू किया हुआ यह कू प्रता आज एक महा मारी बन गया है दहेच प्रताख है अनेक कारण है इसका प्रमुक कारण है भारती समाज में महिलाओं की पुरुषों की आर्थिक निर्बर्था अंटे स्त्रीलापई पुरुषोलू आधार पड़ी उन्ड़म अन्नमाटा स्त्रीयों का अशिक्षित होना आडपिलललू चदुको लेक पोडम मज लेना भी एक है इपड़ू पुरुषोलेमन कुंटारू मन स्त्रीयलाकंटे मेमे गुपवारमू मेमे वालन पालिंचे वालमन अट्टू आलो चिस्तारू उन्मे अवचित्ची एवं ज्याय की भावना का विकास नहीं हुआ है इस्त्रीयी पुरुषोलिद्दरू समा तवारिंट केल तुंदी मगा पिलाड पुड़ते तनकू सचेंदरू सेवचे स्तारन अटे अदो का आचारमू उससे ही हमें मुक्ती मिलेगी बेटी तो विवा होने तक साथ रहकर बाद ससराल चली जाएगी बेटा ही हमारे जीवन का मुख्यो आदार है इला आलो चिंच क्या कहना चाहती है तो यह आप यह कविता की कवित्री कहना चाहती है कि ब्रुन हत्यान सामाजिक एवं मानवी अपराध है इनका विरोध करना चाहिए सामाजिक नििर्मान हुआ विकास में स्थ्री पुरुष दोनों का समान महथवे लिंग भेद का डठकर विरोत करना चाहे स्थ्री पुरुष का भेद बाव हमें मिटा देनी चाहे भुरुन हत्याओं पर रोक लगा कर बाली का शिक्षा की प्रेना देना चाहे अंदुवलने अंदर की एजुकेशन नेरित तपनी सरी मा के लिए बेटी क्या क्या करना चाहती है मा के लिए तली को समू कूतुर ये में मी चेयाल अनकुटुंदी पद्धियम शमलो बेटी घर के आंगन में हर्याली बनना चाहती है मा के आचल में लिपट कर खुश्बू बनना चाहती है मा के माते के सिल्वटों में सिम्टा अंधेरों को पूंचना चाहती है मा की आँखों की कोरों से निकलने वाले आसों को पूंच देना चाहती है मा की सपनों को वह सच करना चाहती है इस तरह आप लिख सकते हैं आने तो दे धुल जाएगा सारा का सारा रुखिला एहसास यह पंक्तियों का भाव आपको स्पष्ट करना है मा मुझे आने दे कविता समाज की किस स्थिती के बारे में बताती है और लिखिये मा मुझे आने दे कविता समाज में हो रही ब्रोणोःत्याओ ब्रोणोःत्या अन्टे घर बस्त शीषोनल अल चंपवbt एडम आज कल के समाज में नारी की स्थिती के बारे में बताती है डटकर विरोथ करती है आजकल के जमाने में बालिका शिक्षा पर उतना ध्यान नहीं दिया जाता है स्त्री शिक्षा आवश्यक है इसलिए हमें सभी लड़कियों को पड़ा लिखा कर बड़ा करनी चाहिए इस पर भी यह कविता ध्यान देती है बुरुन हत्या एक सामाजिक मानवी अपराद है अपने विचार लिखिए सच मुझ बुरुन हत्या एक सामाजिक और मानवी अपराद है गर्बस्त बेटियों को मारना बुरुन हत्या कहलाती है घर्बस्तियान जो जिनका जन्म नहीं होता, घर्ब में ही उनकी मार दिया जाता है, उसे कहते हैं पुरुन हत्या समाज में यह एक समाजिक असमानता स्थ्री पुरुषों के बीच है, यह मनश्यों के द्वारा किए जाने वाले मानवी अपराद है समास्त्री और पुरुष दोनों का साकार रुप है इन दोनों का सामाजिक निर्मान का एवं विकास में समान महत्व है सामाजिक विशमताओं के कारण ये हत्याएं हो रही है जैसे की दहेच प्रता या तो स्त्री का सिक्षित ना होना इस तरह के कारणों से ऐसे आपरात को समाप्त करना जरूर है इसलिए जो ब्रुन हत्या करेंगे जो वाइट जीस के लिए स्कैनिंग लगा कर सहता करते हैं उन पर दोशार ओपन करके कैद भी करना चाहिए इस पार्ट का भाशा की बात कोश्टक में दी गई सुचना पड़िये और उसके अनुसार कीजिए खुश्बू, समुंदर, दम ये तीनों के आपको पर्यायवाची लिखना है कुश्बू का है सुवास, सुगंद, समुंदर का पर्यायवाची शब्द है सागर, समुद्र, दम्ब का है गर्व, गमंड सदी, मोती, किस्सा के वचन बदना है एक वचन और बहवचन सदी, सदिया, मोती, मोती, किस्सा, किस्से सुचना पड़िया और उसके अनुसार कीजिए मोती, सीपी का विग्रह समास करना है आपको मोती और सीपी द्वंद समास बनेगा उद्धन्ड ता, विशेष ता, कोमल ता, मदुर्ता इसमें क्या है प्रत्तेई जोडा गया है उद्धन्ड ता, तामें ता प्रत्तेई यहाँ पर सुन्दर, सुन्दर ता, कोमल, कोमल ता, उद्धन्ड, उद्धन्ड ता